नमस्कार इंडिया फस्स नूज में आपका स्वागत है इस खास पेशकश में हम बात करेंगे विधान सभा खरगोन की जहां कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों में ही काटे की टककर हो सकती है इस बार के चुनाओ में क्या है यहां के सियासी और जाती समिकरन आईए आपको बताते हैं इस फिल हाल पिछडी हुई लग रही है यहां भी आगामी विधान सभा चुनाओ के मद्दे नजर बाल कृष्ण पार्टीदार को राजमंत्री बनाकर मुक्मंत्री शिवराज सिंग चुहान ने निमाल को साधने की कोशिश की है अलाकि भार्टी जन्ता पार्टी भी अंद्रूनी गुटबाजी की शिकार है उधर कॉंग्रेस की भी यही हालात बनी हुई है जो भी उम्मीदवार टिकेट लाएगा उसे पहले अपनी पार्टी की अंद्रूनी गुटबाजी और नेताओं से लड़ना होगा बहराल लेकिन इस सीट पे एक बात मानी जा रही है कि दोनों ही प्रमक्ष दलों में सीधा मुकाबला होने वाला है साथ बात करें तो बात में बात करें तो पार्टीदार और यादाव समाज के साथ ही यहाँ ब्राम्मन और वेश्य समाज प्रमक वोट बैंक है इसके लावा अनिवर्गों के भी मतदाता है इस शेत्र की बड़ी समस्याओं की हम यदि बात करें तो नर्मदा नदी की नहरों से जुड़ी सिचाई पर योजदाएं अभी भी अदूरी है बाइपास मिर्मान नहीं होने से यातायात प्रभावित है कपास और अन्य उपच के परियापत भाव नहीं मिलने से किसान परिशान है शेहर में कुंदा नदी को प्रदूशन मुक्त नहीं किया जा सका है अभी तक 2018 में अधि हम समभावित प्रत्याशियों की बात करें तो बाल कृष्ण पार्टीदार तो हैं ही विपिन गौर, कल्यान अगरवालो, राजन सिंग राठोर भी टिकेट के दाविदार माने जा रहे हैं भार्ती जन्ता पार्टी से वहीं कॉंग्रेस से रवी जोशी जो पूर प्रत्याशी है वो टिकेट के दाविदार है और परसराम डांडी जो पूर विधायक हैं वो भी टिकेट के दाविदार हैं तारकेश्वर यादव भी लाइन में हैं तीसरे दल का कोई भी प्रभाव शाली उम्मीदबार यहां फिलहाल दिखाई नहीं दे रहा एक बात और की विधायक बाल कृष्ण पार्टीदार को विधान सभा चुनाओं से आठ महीने पहले श्रमव क्रशी राजमंत्री बनाकर मुख मंत्री ने कार्टों का ताज पहना दिया है बताया जाता है कि ये पद्व हार्दिक पटेल की गुजरात की राजनीतियों पार्टीदारों को साधने के लिए दिया गया है कोई नई घोशना करने के पहले पार्टिदार को कई बार सोचना पड़ेगा क्योंकि घोशना और उसकी स्वीक्रति के बार प्रियान वयन के लिए अब समय बचा नहीं है चुनाव में एंटी इंकमबेंसी और अंद्रूनी गुटबाजी दिखतर दे सकी है देखना होगा कि खरगोन विधान सवा शेत्र में इस बार क्या कुछ होने बाला है युदि रिपोर्ट इंडिया फस्ट न्यूज